पता है समाज की सबसे बड़ी दिक्कत क्या है? बिना बाद के तर्क करना अभी जब 2 अगस्त को प्रधान मंतरी नरेंद्र मुदी जी ने अपनी डीपी बदल कर तिरंगे की फोटो लगाने के लिए कहा तो कुछ लोगों ने इस पर ये तर्क दिया कि हमारी क्या ओकात है कि हम अपनी डीपी पर तिरंगे की फोटो लगा कर उसे बाद में बदले इसलिए हमने अपनी डीपी नहीं बदली मेरे ही सबसे 15 अगस्त को भी अपने घर पर तिरंगा फैराने के लिए ये लोग ऐसा ही कुछ तर्क देंगे क्या हमारी क्या ओकात है कि हम तिरंगे को पैसो में खरीच सके क्योंकि चीजों से बचने के लिए और अपनी खामियाद छिपाने के लिए लोग ऐसे तर्ग देते हैं मैं मांता हूँ ऐसी बाते वही लोग करते हैं जिनकी बुद्धी का विधा सही रोप से नहीं हुए होता है क्योंकि यहां पर बात डीपी लगाने या हटाने की नहीं है यहां पर बात है पूरे विश्व को अपनी एकता दिखाने की हम अपनी डीपी में तिरंगा लगा कर पूरे विश्व को एक पहतर और एक मजबूत एक्जामपल दे सकते हैं अपनी यूनिटी का हम पूरे विश्व को बता सकते हैं कि भारत का बच्चा बच्चा अपने देश को सर्व परी रखता है इसे अपनी मा मानता है और इसकी रक्षा करना अपना धर्म समस्ता है इसलिए मैं आपसे विनिती करता हूँ कि अपनी डीपी में तिरंगा लगाईए और हर घर तिरंगा मुहीम में चुड़िये अपने घर पर तिरंगा फराइए और पूरे विश्व को अपनी ताकत का अंदाज़ दिलाइए